इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि Windows Media Player को कैसे इस पे काम किया जाता है। Windows Media Player विंडोज़ का एक बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से हम वीडियोस प्ले कर सकते हैं। आ, इसको सबसे पहले हम सीखेंगे कि ओपन कैसे किया जाता है और उसके बाद फिर हम जानेंगे इसके बेसिक कंट्रोल्स के बारे में। तो ओपन करने के लिए आप यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप टाइप करेंगे Windows Media Player. ये आपके सामने आ चुका है। अब आप, मैं इस पर लेफ़्ट क्लिक करूँगा तो ये ओपन हो जाएगा। आप इस पर राइट क्लिक करके इसको आप चाहें तो पिन कर सकते हैं स्टार्ट में, यानी जब कभी भी आप यहाँ स्टार्ट मेन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे Windows Media Player जो है वो यहाँ पे नज़र आएगा। ये देखें यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है। तो इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो ये आपके सामने ओपन हो चुका है। अब ये एक मुकम्मल एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिसमें हम वीडियोस प्ले कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम बात करते हैं इसके बेसिक कंट्रोल्स की। बेसिक कंट्रोल्स को समझने के लिए हम पहले कोई वीडियो प्ले कर लेते हैं। वीडियोस प्ले करने के लिए हमारे पास यहाँ पे कुछ प्लेलिस्ट बनी हुई होती है। जैसे कि यहाँ पे मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है जिसके अंदर इस टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस मौजूद हैं। अब इसमें अगर मैं किसी एक वीडियो के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मैंने इसकी आवाज़ को फ़िलहाल म्यूट किया है, बंद कर दिया है। यहाँ पे आप इस पर क्लिक करके ये आपको प्ले का बटन नज़र आ रहा है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो देखें यहाँ पे ये Windows Media Player में एक वीडियो प्ले होना शुरू हो जाएगी। और यहाँ से आप चाहें तो इसका साइज़ जो है वो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आप इसको जो है फुल स्क्रीन पे देखें तो आप इसको फुल स्क्रीन पे भी यहाँ पे इस ऑप्शन पे क्लिक करके देख सकते हैं। इसके अलावा मैं इस वीडियो के ऊपर राइट क्लिक करता हूँ तो इसके ऊपर आपको काफ़ी ऑप्शन नज़र आ रहे हैं। जैसे फुल स्क्रीन का ऑप्शन नज़र आ रहा है, रिपीट का ऑप्शन नज़र आ रहा है, यानी कि ये वीडियो रिपीट होती रहेगी। और इसके अलावा जो वीडियो का जो साइज़ है वो भी आप यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे सबटाइटल्स की अगर कोई ज़रूरत पड़ रही है, यानी आपको इसका तर्जुमा ऐड करना चाहते हैं, वो भी इसके अंदर अवेलेबल है ऑप्शन, लेकिन शर्त यह है कि आपके पास सबटाइटल फाइल होनी चाहिए। तो ये इसके अलावा हेल्प का ऑप्शन है, तो ये आप इसके ऊपर कर सकते हैं। अब ये प्ले के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट का बटन नज़र आ रहा है। ऐसे ही आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो अगली वीडियो है उसने प्ले होना है वो प्ले होना शुरू हो जाएगी। और यहाँ से आप चाहें तो साउंड कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको शॉर्टकट नज़र आ रहा है कि आप इस वीडियो को रिपीट पे लगाया हुआ है कि आप इसको रिपीट करना चाहें तो आप इसको रिपीट भी कर सकते हैं। और इसके साथ आपको यहाँ पे जो ऑप्शन नज़र आ रहा है ये शफल का ऑप्शन है, यानी कि जो आपकी प्लेलिस्ट है, अगर आप वापस यहाँ से मैं प्लेलिस्ट की तरफ जाता हूँ तो प्लेलिस्ट के अंदर यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो रैंडमली प्ले होंगी। अगर आप शफल यहाँ से ऑफ कर देते हैं तो फिर एक वीडियो के बाद अगली प्ले होगी, उसके बाद फिर अगली वीडियो प्ले होगी। लेकिन अगर आप यहाँ से शफल ऑन करते हैं तो रैंडमली कोई भी वीडियो प्ले हो सकती है। तो यहाँ से हम जो है, तो ये इसके कुछ बेसिक कंट्रोल्स थे जो कि आपको पता होने चाहिए। अब Windows Media Player में वीडियो प्ले करना जो है वो काफ़ी ज़्यादा आसान है, लेकिन इसकी जो अंदर जो समझने वाली चीज़ है वो इसकी लाइब्रेरी को समझना है। अब अगर आप इसकी लाइब्रेरी में जाएंगे तो यहाँ पे आपको playlist, music, videos, pictures, recorded TV, other media, ये डिफरेंट सेक्शंस बने हुए हैं। हर एक सेक्शन के ऊपर आप सेलेक्ट करें। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप प्लेलिस्ट के ऊपर सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे आपने अगर कोई एक न्यू प्लेलिस्ट बनानी है, आप एक नई प्लेलिस्ट बनाना चाहते हैं, तब आप क्या करेंगे, तब आपने यहाँ क्रिएट प्लेलिस्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक न्यू प्लेलिस्ट बन जाएगी। अब आप कोई भी वीडियोस यहाँ पे, यहाँ पे आप रखना चाहते हैं इस प्लेलिस्ट में, उसका नाम आप उस हिसाब से रखेंगे। जैसे मैं एजुकेशन से रिलेटेड या इसको कर लेते हैं, या आप कंप्यूटर से रिलेटेड कोई वीडियोस यहाँ पे रखना चाहते हैं तो मैंने यहाँ पे एक प्लेलिस्ट रख ली कंप्यूटर के नाम से। अब ये प्लेलिस्ट आपके सामने है, लेकिन इसके अंदर यहाँ पे कोई वीडियो मौजूद नहीं। अब प्लेलिस्ट में वीडियो कैसे ऐड करनी है इसको अब हम सीखते हैं। तो अब हम सीखने जा रहे हैं कि Windows Media Player में प्लेलिस्ट कैसे पे, पे कैसे काम किया जाता है। तो उसके लिए आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे प्ले के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे जो आपको ये एरिया नज़र आ रहा है, यहाँ पे आपने उस प्लेलिस्ट से रिलेटेड जो है आपने वीडियोस डालनी। जैसे मैं कंप्यूटर सीखने के हवाले से वीडियोस ऐड करना चाहता हूँ तो ये मेरे पास कुछ वीडियोस हैं जो मैं यहाँ पे आ, मेरे कंप्यूटर में मौजूद हैं। वहाँ पे जाके मैं आपने सिंपल क्या करना है, वहाँ से सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और जितनी भी वीडियोस मैं देखना चाहता हूँ वो मेरी इस प्लेलिस्ट में ऐड हो जाएंगी और ये प्लेलिस्ट मेरी अब बन चुकी है। और इसमें आप किसी भी वीडियो को प्ले करना चाहें उस पर आप राइट क्लिक करेंगे और आप उसको प्ले कर सकते हैं। आप उसको रिमूव करना चाहते हैं लिस्ट से तो लिस्ट से रिमूव भी कर सकते हैं। अब अगर मैं प्ले पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे ये वीडियो प्ले होना शुरू हो गई है। तो वापस हम यहाँ पे लाइब्रेरी पे जाते हैं। यहाँ पे आपको बहुत ही डिटेल वीडियो का पता चल रहा है कि हर वीडियो की ड्यूरेशन कितनी है। तो एक वीडियो को जब आप प्ले करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट करेंगे तो फिर नेक्स्ट वीडियो आपके पास आ जाएगी। इस तरह नेक्स्ट करेंगे तो फिर नेक्स्ट वीडियो आपके पास आ जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे आपके पास ऑर्गेनाइज का ऑप्शन होता है, जिसमें ऑप्शंस पे जाके आप Windows, Windows media, Media Player की जितनी भी सेटिंग्स हैं उसको आप चेंज करना चाहें तो आप चेंज कर सकते हैं कि आपका जो उसकी लुक है Windows Media Player की वो कैसे होनी चाहिए, कंट्रोल्स कैसे डिस्प्ले होने चाहिए, वो तमाम आप यहाँ से जाके कर सकते हैं। और यहाँ पे ऑर्गेनाइज का ऑप्शन नज़र आ रहा है। आप जितनी भी आपकी ये तमाम आपकी लाइब्रेरीज़ हैं जिसमें प्लेलिस्ट, म्यूज़िक, वीडियोस, इनको आप मैनेज करना चाहें तो आप मैनेज लाइब्रेरीज़ पे जाके आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे। फॉर एग्जांपल मैं वीडियोस पे क्लिक करता हूँ तो आप ऐड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कोई भी आप एक फ़ोल्डर है जिसको आप, जिसकी वीडियोस आप ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इसको, अगर मैं इंक्लूड फोल्डर के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये फोल्डर यहाँ पे इंक्लूड हो जाएगा और आप इसको ओके के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपके लाइब्रेरी में ये भी शामिल हो जाएगा।
तो इस तरह से आप इसके अंदर डिफरेंट प्लेलिस्ट बना सकते हैं और उस प्लेलिस्ट के हिसाब से आप अपनी वीडियोस को आराम से देख सकते हैं। अब इसके अंदर हमने एक और ऑप्शन पढ़ना है कि आप अगर किसी सीडी के अंदर ये वीडियो फाइल्स कॉपी करना चाहें तो उसका क्या तरीका होगा। उसके लिए आपको यहाँ पे बर्न का ऑप्शन नज़र आ रहा है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और फिर आपने जो भी आइटम्स आप अपनी सीडी में बर्न करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे करेंगे। यहाँ पे ऑप्शन कह रहा है कि कनेक्ट अ बर्नर, यानी आपने क्या करना है कि आपके अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के साथ एक बर्नर डिवाइस जो कि आपकी उस सीडी को जो कि बिल्कुल खाली है उसको रीड कर सकेगा, वो आपने कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के बाद फिर आपने क्या करना है कि अपने कंप्यूटर में से जो भी फाइल आप यहाँ पे बर्न करना चाहते हैं उनको आप सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप उनको सेलेक्ट करेंगे और फिर आप उन्हें बर्न कर पाएंगे उस सीडी या डीवीडी में। तो इसका फ़ायदा ये हुआ कि Windows Media Player की मदद से हम डिफरेंट फाइल्स को सीडी और डीवीडीज या यूएसबी के अंदर आराम से हम उसे कॉपी कर सकते हैं। तो उसके साथ यहाँ पे सिंक का एक ऑप्शन है कि यहाँ पे अगर आप कोई आ, कोई भी मोबाइल फ़ोन है, स्मार्टफोन है, उसका जितना भी डाटा है अगर आप उसको अपने Windows Media Player के साथ सिंक करते हैं ब्लूटूथ के ज़रिए, तब क्या होगा कि उसकी जितनी भी मीडिया फाइल्स हैं वो तमाम यहाँ पे आके आ जाएंगे, या आप अपनी फाइल्स यहाँ पे ऐड करते हैं तो वो उसको एक्सेस कर पाएगा। तो इसकी मदद से Windows Media Player की मदद से आपका लैपटॉप जो है उसकी तमाम मीडिया फाइल्स कनेक्ट हो जाएंगी किसी भी स्मार्टफोन से या किसी भी और कंप्यूटिंग डिवाइस से। तो आज की इस वीडियो में हमने बहुत डिटेल में Windows Media Player को ओवरऑल एक्सप्लोर किया है कि इसके अंदर क्या क्या ऑप्शंस होते हैं, प्लेलिस्ट कैसे बनाई जाती है, प्लेलिस्ट में जो वीडियोस हैं उन्हें कैसे प्ले किया जाता है, और ये तमाम कुछ आज हमने सीखा है इस वीडियो में working with Windows Media Player.